Hi guys, कैसे हैं आप सब? Welcome, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं Grade 6, CBSE का English का Chapter 6 The Monkey and the Crocodile ये chapter एक स्टोरी है पंच तंतर से उठाई गई है जो पुरानी स्टोरी हैं इंडिया में जो जेनरी आनिमल्स के आसपास से रिलेटेड होती है तो ये बहुत important message देती है ये जो स्टोरी है कि कभी किसी को blindly अंधे तरीके से trust मत कीजिए कोई भी decision लेने से पहले सोचिए और इसमें वो सोच समझ दिखाई गई है एक monkey के द्वारा एक बंदर के द्वारा तो देखते हैं कि क्या सीखने को मिलता है और किस तरीके से हम इससे कुछ सीख सकते हैं तो चले तो एक बार एक नदी के कट पे किनारे पे एक monkey ने एक पेर के उपर अपना घर बनाया ये वो बला पेर था जिसके उपर इतने भर भर के फ्रूट्स लगे हुए था तो monkey खुशी खुशी वहां रहता था और दिल भर के जब तक उसका मन नहीं भरता था तब तक वो फ्रूट्स खा सकता था मतलब इतने फ्रूट्स थे The monkey was happy but lonely and wanted a companion, Sati Jayeda to talk to and share the fruits with, but there was no one around, not even another monkey. Till one day a crocodile appeared on the riverside. Hello there, said the crocodile. Do you live in this river? Would you like to eat some fruit? Hello there, said the monkey. Do you live in this river? Would you like to eat some fruit? तो जो monkey था जिस बेड़ पे रहता था बहुत खुश था लेकिन उसके पास दोस्त नहीं थे बात करने के लिए और वो अकेला मैसूस करता था क्योंकि दूर दूर तक कोई animal नहीं था तो उसको एक साथी की जरूरत थी, आप अकेले तो रह नहीं सकते बट साथी तो छोड़ो बलकि और मंकी भी नहीं था असपास और फाइनली एक दिन, एक क्रोकुडाइल वहीं पहुन जाता है मंकी जैसी उसको देखता है उसको बोलता है, हलो क्या आप इस नदी में रहते हो? क्या आप यहां पर कुछ फ्रूट खाने आए हो? Good morning, replied the crocodile politely. I did come here in search of food for myself and my wife. Nice of you to offer me food. तो प्रौकॉडाइल जट से आंसे पता है कि जी हां बिलकुल, good morning. ने यहां पर खाने की तराश में आया हूं, ना किवल अपने लिए बलकि अपनी के लिए और यह आपका बड़ापन है, चाहिल है कि आप मुझे fruits offer करने है. The monkey plugged some from the nearest branch and threw them down. The crocodile found them delicious. the monkeys. Thanks, he said. May I have some on my next visit? Certainly as many as you like and some for your wife too, said the monkey. तो मंकी ने जट से कुछ फ्रूट्स तोड़े पास की तहनी से और क्रॉकडाइल को दे रहे क्रॉकडाइल ने खाए और उसको बहुत टेस्टी लगे और उसने थैंक यू बोला मंकी को और उससे पूछा कि क्या मैं अगली बार भी यहां पर आ सकता हूँ तो आपको मिल ले और फ्रूट्स थाने तो मंकी कहता क्यों नहीं बिलकुल आ सकते हो और जितना मंक चाहे उपने फ्रूट्स खाए बलकी अपनी वाइप के लिए भी लेके ठाएए तो जरूर आईएगा मैं तो यहां पर अकेला रहता हूँ अटूरिय प्रूट्स बना सकते हूँ which the host threw down. He took some home for his wife. The monkey and the crocodile were now the best of friends. They talked and were never tired of talking. They talked about birds and animals, about the villages nearby and the difficulties villagers faced in raising crops for lack of rain. So, after the death of the crocodile, the crocodile started to come. Regularly, he would eat a rose flutes, which the monkey would give him. The host who was here? The monkey. Because the monkey didn't invite him. So, he would not eat himself, but he would take his wife to his wife. और अब रोज मिलने की वज़े से crocodile और monkey दोनों बहुत उच्छे दोस्त बन गए. बहुत लंबी बात करते, काफी देर तक बाते करते. और किस पे बात करते? कभी birds के बारे में, कभी animals के बारे में, कभी आसपास के गाउं के बारे में, कभी वहाँ पे रहने, रहते लोगों के बारे में, जो दिक्कत, जो problem face कर रहे थे, क्योंकि उस टाइम पे बारिश नहीं हुई थी, और वो फसल के लिए तो पारिश बहुत जरूरी होती है, पानी बहुत जरूरी होता है, तो वो बात कर रहे थे कि किस तरीके से वहाँ के लोग जो हैं, वो problem face कर रहे हैं, क्योंकि बारिश नहीं पड़ी है, One day, the crocodile stayed with the monkey longer than usual, his wife was annoyed, waiting and waiting, managing the little crocodiles who had just been hatched, और भी पैदा हुए थे छूटे crocodiles, और देसे निकले थे। She said, Who is this friend of yours you are so fond of? Oh, he is a very nice monkey, he replied. He lives on a fruit tree. He sends fruit for you every day. You don't expect me to climb trees, do you? तो एक बार ऐसे ही गप्पे मारते ही एक तिन, crocodile काफी ज़ादा गप्पे मारने शुरू कर देते हैं, और वो लेट हो जाते हैं घर जाने के लिए. तो जो बीवी थी, उसको तो गुसा है हुआ था, वो इतनी देर की वेट कर रही थी, ये चोटे जो नए-ने crocodiles पैदा हुए थे, अंडे से निकले थे, उनको अभी संभालते संभालते, वो तो ठग गई थी अकेले. तो वो पुस्ती है, कौन है ये तुम्हारा नया दोस्त, जिसको तुम इतना जादा प्यार करते हो. तो तो प्रॉकडाइल बोलते हैं, आरे, ये वो ही मंकी है, जो वो फूरूट ट्री पे रहता है, और जो तुम्हारे लिए रोज फूरूट बेजता है. मतलब मुझे लगता है कि तुम्हे ये पता होगा कि मैं खुद तु पेड़ पे चड़ नहीं सकता और तुम्हारे लिए फूरूट नहीं ला सकता. तो, तो अनाइस मंगी, I'm sure, replied the wife, दिद ओव्वियस सर्कास्म. अब सर्कास्म क्या होता है? से words यूस करना जिससे आप इसी को insult करना चाहते हूं. If you ask me, this monkey should be my food. Hmm, I want to eat his heart so much. What a foolish thing to say, shouted the crocodile. I can't kill a friend. though I won't mind a monkey occasionally for a change of taste. Occasionally means कई बार, कभी, कभी. You bring him here, ordered the wife. I want to see him. So, you can eat him. Never declared her husband. तो wife अब बड़े insulting manner में उसको बोलती है, अच्छा, अच्छा monkey, नाइस monkey, क्यों ना इसे अपना खाना बनाया जाए? मैं तो यह अगर मिजसे सच में पूछो, मैं तो इस monkey को खाना चाहती हूं, बल्कि मंकी क्या, मैं तो उसका हार्ट खाना चाहती हूं, क्या बेफ़कूफ हूं वाली बाते कर रही हूं, जोर के चिलाता है, मैं अपने दोस्त को मारूंगा, बिल्कुल भी नहीं, अलांकि अगर वो मेरा दोस्त नहीं होता तो, एक रॉकुडाइल को खाना, कभी-कभी मैं बुरा नहीं मानता उसका, बल्कि अच्छा है, टेस्ट चेंज हो जाता, लेकिन क्यों की वो मेरा दोस्त है, बिल्कुल भी दगानी करूंगा, बिल्कुल नहीं, पट वाइफ तो अड़ी होई थी, वो कहते कि नहीं, तुम लेकर आओ, मंकी को, लेकिन क्रोकोडाइल ने मना कर दिया, गुसे में, कहता बिल्कुल भी नहीं, मैं तो बिल्कुल नहीं लेकर आओंगा उसको, यहाँ पर तुमने सोच कैसे लिया, तो अब आगे क्या होता है, वो हम नेक्स क्लास में करेंगे, अगर आपको यह सेशन पसंद आया, तो प्लीज जरूर कॉमेंट्स में बताईए, थैंक यू,